नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस खास कारिक्रम संसकार हेल्थ मंत्र में आज किस कड़ी में हम बात करेंगे रेवन चीनी से होने वाले फायदों के बारे में आचारबाल कृष्ण जी बताते हैं कि आईरवेद में रेवन चीनी को औशधिय गुणों से भरपूर माना गया है रेवन चीनी कई रोगों को दूर करने में लाबदायक होता है किन बिमारियों में इसका उप्योग निरापद होता है किस तरह से रेवन चीनी का उप्योग कर हम इससे फायदा उठा सकते हैं आईए जानते हैं जिनको अमलपित की शिकायत रहती है खटी ड़कारे आती है अपच है वे एक एक भाग बराबर मात्रा में रेवन चीनी धनिया एवं मिश्री को मिला कर पाउडर बना ले और सुबह शाम खाली पेड गुन-गुने या ताजे पानी के साथ सेवन करें आराम मिलेगा और पेड भी साफ होगा अमलपित के साथ अगर दस्त भी हो रहा है तो इसका सेवन ना करें शीत पित के लिए रेवन चीनी बहुत ही गुनकारी है यदि आपको शीत पित और फोले पड़ते हैं तो दो दो ग्राम रेवन चीनी एवं मिश्री को मिला कर पाउडर बना लें इस पाउडर का सुबह शाम ताजे पानी के साथ नियमित सेवन करने से कुछी दिनों में फो शीकायत दूर हो जाएगी जो प्रमेह के रोगी हैं उनके लिए भी ये लावकारी प्रियोग है यदि आपको अर्थराइटिस के शीकायत है शरीर में दर्द रहता है कमर वज जोडों में दर्द है तो रेवन चीनी मेथी सोंट अश्वगंधा और हल्दी का पाउडर कर न मस्या के साथ कब्ज रहता है तो रेवन चीनी को चंदन के तरह घिस कर थोड़ा शहद मिला कर बच्चे को चटाए इससे कुछी दिनों में बच्चे की पेट संबंधी शिकायते दूर हो जाएंगी दो-तीन महने के बच्चे को भी इसका सेवन करा सकते हैं जिन छोटे बच बच्चों को दूद नहीं पच्चता बार-बार उल्टी होती है उन्हें थोड़ी मात्रा में रेवन चीनी को घिस कर शहद के साथ दिन में दो-तीन बार कुछ दिनों तक चटाए इससे पाचन क्रिया ठीक हो जाएगी और लाब मिलेगा आचारी जी बताते हैं कि स्वांस के रोग्यों के लिए रेवन चीनी बहुत ही लाबकारी है जिनको स्वांस की परिशानी या दमा है वे एक ग्राम रेवन चीनी का पाउडर बना ले और उसका नियमित सेवन करें इससे स्वांस और दमा संबंधी परिशानिया दूर हो जा कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा हेल्थ से संबंधित ऐसे ही जरूरी बातों को जानने के लिए हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर और सबस्क्राइब करें और हाँ, बिल आइकॉन जरूर दमाए ताकि हेल्थी रहने के टिप्स सबसे पहले आप तक पहुँचे रखिये अपनी सेहत का ख्याल, नमस्कार